खबरों में बने रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करें।
नमस्कार, वी चौबीस तास के hindi samachar में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं रानी। तो आइए देखते हैं खबरें विस्तार से। संविधान निर्माता भारत रत्न डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर इनके महापरिनिर्वाण दिवस के तौर पर आमदार विकास ठाकरे इन्होंने संविधान चौक पर बाबा साहेब की प्रतिमा पर माल्यार्पण करते हुए अभिवादन किया। इस वक्त बड़ी संख्या में Congress कार्यकर्ता मौजूद थे।
नहीं, मुझे लगता है आज महापरिनिर्वाण दिन है और परम पूज्य डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर जो कि इस विश्व पर ऐसा नाम है कि आज जो हमारा ये विश्व चल रहा है, इस भारत देश में बाबा साहब के संविधान का मान रखते हुए सारी जनता बाबा साहब को मानने वाली है। और मुझे लगता है कि बाबा साहब आम्बेडकर ने जो राह हमें दिखाया है उस राह पर आज चलने की ज़रूरत है। आज जिस तरीके की परिस्थितियाँ इस देश में हैं, तो मुझे लगता है कि आज बाबा साहब आम्बेडकर जो इस देश के लिए संविधान बनाकर गए और इस देश की जनता को जो संदेश देकर गए, उस संदेश का पालन करने की हमें ज़रूरत है, तभी यह देश आगे बढ़ेगा, ऐसी मुझे लग रहा है। और मैं सभी से अनुरोध भी करता हूं कि परम पूज्य डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर की राह पर चलना ही अपना धर्म है। मैं डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर को श्रद्धांजलि अर्पित करता, आदरांजलि अर्पित करता हूं और इस संदेश को जो बाबा साहब ने इस दुनिया में जो संदेश दिया है, उस संदेश को और ज़्यादा फैलाए, ऐसी भी बात करता हूँ।
शहर में बीती रात पाँच दिसंबर को गाड़ी की टक्कर लगने से हुए आपसी विवाद के कारण आरोपियों ने शुभम सदावर्ते उम्र अठारह वर्ष चकमा चौक निवासी युवक की हत्या कर दी। इस हत्याकांड में ग्यारह आरोपियों को पांचपावली पुलिस ने हिरासत में ले लिया।
पुलिस के अनुसार दो दिन पहले पूर्व आरोपियों से मृत के साथ गाड़ी की टक्कर को लेकर हुए विवाद में बीती रात दस के करीब ग्यारह आरोपियों ने मिलकर शुभम सदावर्ते की हत्या कर दी। इस हत्याकांड में सुरेश बेडेकर, जाते बेडेकर, आकाश मोहरे, बादल पटोले, मंगेश चिरोटकर और उनके कुछ साथियों ने इस हत्याकांड को अंजाम दिया। पुलिस ने हत्या में लिप्त ग्यारह आरोपियों को हिरासत में लेकर धारा तीन सौ दो, एक सौ तिरालीस, तीन सौ चौबीस, तीन सौ तेईस के साथ एक सौ सैंतालीस, एक सौ अड़तालीस और एक सौ उनपचास के तहत मामला दर्ज कर कार्रवाई की है।
सदरची घटना अशी आहे की लालगंज बाहुलीकडे जाणारा शुभम सदावर्ते, त्याचा मित्र पवन धार्मिक आणि पियुष हागरे हे तिघे का, काल नाईक तलाव येथे नाईट क्रिकेट मॅच बघण्यासाठी आले होते. त्याआधी त्याआधी दोन दिवसाआधी शुभम सदावर्ते, त्याचा मित्र विकी निखार आणि हर्षल हे डिवो गाडीवर जात असताना लालगंज दारूभट्टीसमोर त्यांचा गाडीचा डॅश भेंडेकर बंधूंना लागला आणि त्यामध्ये तिथे त्यांचं झगडा भांडण झालं. त्यानंतर ते निघून गेले. त्यानंतर दिनांक काल रात्रीला साडेआठ वाजता क्रिकेटची मॅच क्रिकेटची मॅच बघण्यासाठी आले असता तिथे या त्यांच्या जुन्या वादावरून सम आपसी समझोता करून जितेश जितेश भेंडे, पिंटू भेंडे, आकाश मावरे, लल्ला रूप, सुशांत सोनकुसरे व त्याचे इतर साथीदार यांनी मिळून त्यांच्यावर हमला केला. त्याच्यामध्ये अशोक शुभ नाही सॉरी शुभम सदावर्ते हा जखमी झाला. तसेच त्याचे दोन मित्र पवन आणि सुश पवन आणि एक मित्र त्याचा जखमी झाला. त्यांना मेवला नेलं असता मेवला त्यांना मृत घोषित करण्यात आलं. त्याच्या त्याच्या डोक्यावर मार असल्यामुळं तो मयत झाला असं समज असं समजून आलं. दोन मित्राला की एकाला हातावर मार आणि एकाला पायावर मार आहे. त्यानंतर आम्ही लगेच आमची डी बी पार्टी आम्ही लगेच ॲक्टिव्ह झालो. रात्रभर ऑपरेशन केलं. त्यामध्ये आम्ही जित पिं पिंटू भेंडेला पिंटू भेंडे आणि त्याच्या इतर चार साथीदार जे जुवेनाईल आहे त्यांना ताब्यात घेतलेलं आहे आणि आमची पुढील कारवाई सुरू आहे. ते भेंडेकर यांचा पूर्ण रेकॉर्ड आहे. त्यांच्यावर बॉडी ऑफेन्सचे गुन्हे दाखल झालेले आहेत आणि त्यांच्यावर प्रतिबंधक कारवाई पण करण्यात आलेली आहे.
सर, एकूण आतापर्यंत किती आरोपी निष्पन्न झाले आणि किती अटक झाले, काय सांगते?
सदर गुन्ह्यामध्ये एकूण दहा ते अकरा आरोपी निष्पन्न झालेले आहे. त्याच्यापैकी पाच आम्ही ताब्यात घेतलेले आहेत. त्यापैकी एक मेजर आहे आणि बाकीचे जुवेनाईल आहे.
वी चौबीस तास के लिए के देव, नागपुर।
जय जवान जय किसान संस्था के अध्यक्ष प्रशांत पवार ने एक पत्रकार परिषद में महामेट्रो प्रकल्प के अधिकारी डॉक्टर ब्रिजेश दीक्षित पर सरकार से कार्रवाई करने की मांग की है। उन्होंने आरोप लगाया कि महामेट्रो प्रकल्प पर कई प्रकार की धांधली हुई है, जिस पर सरकार को जांच कर कार्रवाई करनी चाहिए। इस पर उन्होंने पत्रकारों के समक्ष कुछ तथ्य भी रखे। पत्रकार वार्ता के दौरान जय जवान जय किसान संस्था के अध्यक्ष प्रशांत पवार ने महामेट्रो के अधिकारी डॉक्टर ब्रिजेश दीक्षित पर भ्रष्टाचार के आरोप लगाते हुए उन पर सरकार से कार्रवाई की मांग की है। उन्होंने कहा कि पिछली सरकार के संरक्षण से डॉक्टर ब्रिजेश दीक्षित पर अब तक कोई कार्रवाई नहीं की गई। उन्होंने बताया कि प्रकल्प की कुल कीमत आठ हजार छह सौ अस्सी थी, जिसे घटाकर छह हजार आठ सौ कर दी गई थी। अभी तक छह हजार चार सौ तिरासी करोड़ रुपए प्रकल्प को मिल चुके हैं। इस प्रकार तीन सौ सत्रह करोड़ रुपए की महामेट्रो को विकास के लिए जरूरत है, परंतु महामेट्रो की ओर से चार हजार करोड़ की मांग की जा रही है। इस पर उन्होंने सरकार से जांच की मांग की है।
आज की पत्रकार परिषद जय जवान जय किसान ने इसलिए लिया कि हम बहुत दिन से महा मेट्रो का भ्रष्टाचार निकाल रहे हैं। पिछली सरकार ने वो भ्रष्टाचार के खिलाफ में एक शब्द भी आ, कहीं मीडिया में बोलो या कोई इंक्वायरी लगाते, ये ये कहीं बोला नहीं है। अभी जैसा उद्धव जी ठाकरे ये महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री बने तो उन्होंने बोला कि मैं जहाँ जहाँ भ्रष्टाचार हुआ, जहाँ जहाँ पैसे का गलत दुरुपयोग हुआ है, वहाँ वहाँ मैं इंक्वायरी करूँगा, प्रोजेक्ट नहीं रोकूंगा लेकिन इंक्वायरी करूँगा और बाकी जो पैसा जहाँ पे भी डाइवर्ट किया है उन लोगों के ऊपर मैं कार्रवाई करूँगा। तो ये जो सब हम आपके माध्यम से इतने एक साल से जो मेट्रो से ये कर रहे हैं, भ्रष्टाचार निकाल रहे, तो ये सब चीज़ हम माननीय मुख्यमंत्री को देंगे। लेकिन मेट्रो के लोगों को ऐसा लग रहा है कि नया मुख्यमंत्री आएगा आया है तो ये बराबर चलेंगी मेट्रो की नहीं चलेंगी, क्योंकि इन्होंने भ्रष्टाचार किए और वो भ्रष्टाचार की इंक्वायरी नए मुख्यमंत्री करने वाले हैं। तो उनको डर यह है कि ये प्रोजेक्ट बंद होगा कि क्या होगा। कभी भी प्रोजेक्ट बंद होता नहीं है, प्रोजेक्ट के अंदर भ्रष्टाचार जो होता है वो भ्रष्टाचार रोकने के लिए नया कोई भी मंत्री आए, ऑफिसर आए, मुख्यमंत्री आए, वो जिस दिन इंक्वायरी करेगा वो बराबर प्रोजेक्ट फिर से अच्छे से चलेगा। जो आज प्रोजेक्ट दो हज़ार बीस में कंप्लीट होने को होना था, आज दो हज़ार उन्नीस खत्म होते आ रही है, लेकिन प्रोजेक्ट अभी तक के कंप्लीट नहीं हुआ है। इसलिए हमारी ये मांग थी कि जो मेट्रो के अधिकारी ने बोला कि उद्धव ठाकरे इनके ऊपर हमारा विश्वास नहीं है, तो वो अधिकारी कौन है, उसकी जांच होना चाहिए। क्योंकि एक बहुत बड़े लीडिंग पत्र का पत्र अपना इसमें पेपर में आया हुआ है, वो उसी को लेके हम लोगों ने पढ़े तो हमने आज पत्रकार परिषद थी दूसरे विषय पे, तो हमने इसको भी ये किया कि वो ये होना चाहिए और इनका भ्रष्टाचार बाहर निकलना चाहिए, क्योंकि ये नागपुर के जनता का पैसा पूरा आ, इसमें लगा हुआ है। मेट्रो बंद नहीं होना चाहिए, डेवलपमेंट बंद नहीं होना चाहिए। हम डेवलपमेंट के खिलाफ नहीं है, ये हम बार बार बोलते आ रहे हैं।
सर इसमें आपका
नहीं, मेट्रो के पेपर बाहर जाते हैं नहीं, देखो जहां भ्रष्टाचार होता है तो कोई लोग हमको आर टी आई में हम मांगते हैं, हमको तो देते ही नहीं है। तो कोई लोग अगर इंफॉर्मेशन देते हैं तो वो कोई गलत नहीं है, जैसा पुलिस को भी इंफॉर्मेशन देते हैं लोग तो वो गुनाह नहीं है। तो किसी को वो इंफॉर्मेशन मिली होंगी तो उस पर हमारा ये कहना है कि उनको मिली है इंफॉर्मेशन तो हमने आर टी आई में डाला तो हमको भी मिलना चाहिए।
ऐसी हमारी डिमांड है।
और दूसरा कि मेट्रो को भी पैसों की आवश्यकता क्यों है, ये भी आपका सवाल है।
जैसा ब्रिजेश दीक्षित साहब ने बोला कि वो फाइव डी बीम का जो उनका सॉफ्टवेयर है दो सौ करोड़ का, वो यूज करने के कारण हमको दस से सत्रह परसेंट का सेविंग हुआ है। अगर सत्रह परसेंट का सेविंग बोले तो आज पंद्रह सौ करोड़ रुपए हो गया। अगर पंद्रह सौ करोड़ का सेविंग होता है तो आठ हज़ार छः सौ माइनस पंद्रह सौ अगर करते हैं तो मेरे ख्याल छः हज़ार साढ़े छः हज़ार करोड़ होता है। और उनका कहना है कि हमने अस्सी परसेंट काम कर दिया है। जब अस्सी परसेंट काम किया है तो फिर उनको सरकार को पैसे मांगने की, चौदह सौ करोड़ मांगने की क्या जरूरत है।
वी चौबीस तास के लिए के देव, नागपुर। मनपा के नवनिर्वाचित महापौर संदीप जोशी ने शहर के विकास, साफ सफाई, अतिक्रमण व लावारिस कुत्तों के मुद्दे पर चर्चा करते हुए कहा कि ये चार जटिल मुद्दे हैं जिन्हें सुधारने की जरूरत है। अपने पंद्रह महीने के कार्यकाल में शहर के लिए अधिक से अधिक काम करने की बात की। पत्रकारों से बातचीत करते हुए संदीप जोशी ने कहा कि शहर में अतिक्रमण की समस्या बहुत बढ़ रही है, इसे समय रहते सुधारने की जरूरत है। साफ सफाई के मुद्दे पर उन्होंने कहा कि इसके लिए पाँच हजार सफाई कर्मचारी शहर की साफ सफाई में लगे हैं। रास्ते में थूकने वालों व यूरिन करने वालों पर कड़ी कार्रवाई की बात की। इसके लिए उन्होंने एक सौ चौदह कर्मचारियों की भर्ती आने वाले ग्यारह दिसंबर को की जाएंगी, जो ऐसे लोगों पर नजर रखेंगी। उन्होंने आगे कहा कि वह अपने निधि का उपयोग शहर के शौचालय, यूरिनल आदि बनाने के लिए करेंगे। उसी प्रकार शहर के सभी पेट्रोल पंप मालिकों से पेट्रोल पंप पर बनाए गए शौचालय आदि को जनता के लिए इस्तेमाल करने के लिए प्रार्थना करेंगे। वरिष्ठ नागरिकों की समस्या के लिए उनतीस दिसंबर से सात दिसंबर तक आवेदन मंगाए जा रहे। बारह दिसंबर को महापौर शिविर में सभी आवेदनकर्ताओं की समस्याओं को सुलझाने का प्रयास करेंगे।
नाही, म्हणूनच मी जे म्हटलं की न्यूसन्स डिटेक्शन स्क्वॉड जे आहे ते मी सांगायचं विसरलो की आमचे सत्याऐंशी होते, पण परवा मी आणि माननीय आयुक्तांनी डिसिजन घेतला, आम्ही एकशे चौदा लोकांची भरती ॲडिशनल करतो आहे. अकरा तारखेलाच इंटरव्ह्यू बोलावलं. आता वेळ जाऊ देत नाही. आपण जर बघितलं असेल किंवा याला इंटरव्ह्यूला महिनाभराचा वेळ द्या, हे आम्ही रद्द केलं. आम्ही दोघांनी बसून डिसिजन घेतले की सात दिवसाचं टेंडर काढायचं, म्हणजे ॲडव्हर्टाइजमेंट काढायचं आणि अकरा तारखेला वॉक इन इंटरव्ह्यू डायरेक्ट बोलावलेला आहे की बुवा तुम्ही या, आणि याच्यात एक सर्व्हिसमन आणि सी आर पी एफ यांनाच आम्ही घेतो आहे. तर आता हा दोनशे एकचा जर आकडा झाला तर एक मोठं शहराला बळ देखील मिळणार आहे आम्हा सर्वांना या सफाईच्या ह्याच्यामध्ये. सफाईच्या ह्याच्यात जे ऐवजदार किंवा हे आहे तर जवळपास पाच हजाराच्या वरती कर्मचारी आहे. पण मी जे म्हटलं मगाशी की हा प्रश्न देखील मानसिकतेशीच जुळला आहे. मी दोन चार लोकांशी बोललो आहे, आपल्यासमोर एक पंधरा वीस दिवसात मी सांगणार आहे की कर्मचाऱ्यांची काम करण्याची मानसिकता याबद्दल देखील काहीतरी करणं गरजेचं आहे. म्हणजे सकाळी सहाची ज्यांची वेळ आहे ते सातला येतात, ज्यांची दोनला जायची वेळ आहे ते एकला जातात. म्हणजे काम ते क सहा तासाचंच करतायत आणि मध्ये पुन्हा नाश्त्याचा जेवायची सुट्टी असते. आता ही एक बाजू आणि दुसरी बाजू, माझ्या गल्लीमध्ये एकवीस अपार्टमेंट आहे. या एकवीस अपार्टमेंटमध्ये सफाई करणारा कर्मचारी महानगरपालिकेचाच आहे. म्हणजे माझ्या आणि तुमच्या अपार्टमेंट्समध्ये सुद्धा काम करणारा माणूस हा महानगरपालिकेच्या रोजीवरचाही माणूस आहे, तो रस्ताही झाडतो ना आपापल्या घरी सुद्धा कामं करतो आहे. ही देखील स्थिती आहे.
वी चौबीस तास के लिए के देव, नागपुर। शहर को स्मार्ट बनाने की जिम्मेदारी हम सभी शहर वासियों की है। इस पर हम सभी को मिलकर हमारी सरकार यंत्रणा को सहयोग करने की जरूरत है।
शहर में यातायात व्यवस्था सुचारू हो, इस पर हमारे पुलिसकर्मी दिन रात सड़कों पर काम करते हैं। वे हमें दुर्घटनाओं से बचाते हैं। इस पर हम सभी की जिम्मेदारी है कि हम अपनी पुलिस को सहयोग करें। परंतु इन दिनों शहर में पुलिस पर हमलों के प्रमाण बढ़ रहे हैं, जो उचित नहीं है। बीते पाँच दिसंबर को जाधव चौक पर पुलिस ने ठाकुर की गाड़ी पर लगी काली फिल्म निकालने के लिए एवं नो पार्किंग पर खड़ी गाड़ी को हटाने के लिए बात कर रहे थे, तभी आरोपी उग्र होकर उनके साथ मारपीट करने लगे। आरोपी ठाकुर पर शहर के विभिन्न थानों में अब तक दर्जनों मामले दर्ज होने के बाद भी उस पर कोई सुधार नहीं है।
ये आज सुबह और ट्रैफिक कंट्रोल और व्हीकल की कार्रवाई करने के लिए आज जाधव चौक में गए थे। उनके साथ में ए पी आई जाधव उनका स्टाफ था। जो आरोपी है ठाकुर, ये अपने ऑफिस के सामने उनकी गाड़ी पार्किंग की थी, जो वहाँ पर नो पार्किंग जगह है। उसके पहले वो नो पार्किंग की जगह में गाड़ी गाड़ी रखने की वजह से उनके ऊपर कार्रवाई हो चुकी है पाँच छः बार। कल उनको सुबह भी बताया गया था कि गाड़ी यहाँ पार्किंग नहीं करना है। उस बात पर आज सुबह भी उनको बताया गया, लेकिन उन्होंने सुना नहीं और पुलिस के ऊपर उन्होंने हाथ उठाया है और काम में अड़थड़ा किया है। इस वजह से उनके ऊपर हम कार्रवाई कर रहे हैं सेक्शन तीन सौ तिरपन के मुताबिक।
वी चौबीस तास के लिए कृष्णदेव, नागपुर।
hindi samachar में आज के लिए बस इतना ही। आप देखते रहिए वी चौबीस तास। नमस्कार।